Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी? उमीद करता हूँ आप से बहुत ही अच्छे होंगे तो आज किस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 12 Physics का दूसरा चेप्टर जो है बिद्दुत भी बहुत अथा धारीता इस चेप्टर का हम बहुती मैं कह सकता हूँ बहुती important topic अज किस वीडियो में हम discuss करेंगे जो है बिद्दुत धारीता या हम सिंपोले में धारीता भी कह सकते हैं तो धारीता किसे कहते हैं इसका परिभासा क्या होता है इसका formula क्या होता है मातर क्या होता है रासी क्या होता है इसका बिमियसुत्र क्या होता है विद्दुत धारीता का अर्थ क्या होता है मतलब meaning क्या होता है पूरा हम detail में इस topic पर explain करने वाले हैं मैं आपको पहले ही कह द अब मैं आपसे केवल यही चाहता हूं कि आप भी समझने पर फोकस किजिएगा रटने पर ध्यान नहीं देना है ठीक है ना चलिए आगे बढ़ते हैं देखें इस चेप्टर के आपने बहुत सारी टॉपिक पहले ही कवर करा दिया है यदि आपने नहीं देखा डिस्क्रिप् में इकाई बोल्ट की व्रिधी के लिए आवश्यक होता है तो यहां पर यह परिवासा कह दिया बट परिवासा आपको याद नहीं हुआ होगा मैं भी जानता हूं या ऐसे पढ़ने से या थोड़ी नहों जाएगा तो हम याद आपको कराएंगे वो कैसे तो दिखिए हम ज होता है जहां पर यह क्यों क्या है विजया तो क्यूं है आवेश भी क्या है भी है विभाव ठीक है और यह सी क्या है धारीता है तो यहाँ पर यह कहता है यहाँ यदि जो भी है भी मतलब विभाव है तो यदि भी के मान को हम एक ले लेते हैं एक का मतलब ईकाई ठीक है एक का मतलब क्या है, एकाई है, तो यदि हम भी के मान को अगर हम एक ले लेते हैं, तो उस समय पर यदि इसका मान एक हो जाएगा, तो उस समय पर जो C होगा, वो Q के बराबर हो जाएगा, उस समय पर जो C होगा, वो Q के क्या हो जाएगा, वो बराबर हो जाएगा कि नहीं हो बिलकुल हो जाएगा, तो यहां से यह Q क्या है, यह Q है आवेश, इतने हम जानते हैं, यह C क्या है, धारिता है, ठीक है, और यह क्या है, यह है, बीभौव, भी क्या है, बीभौव है, तो देखिए, यहां से हम परिभासा क्या कहेंगे, यहाँ से हम परिभासा यही कहेंगे कि क्या हम कहेंगे कि कोई भी चालक है कोई भी एक चालक तार है जैसे सब्सक्राइट यह माल लेते हैं कि यह एक चालक तार है यह क्या है एक चालक तार है तो इसी चालक की बात हो रही है तो हम यही कह रहे हैं कि किसी चालक की रहां से होती है जो उसके बिभाव में इकाई बोल्ट के व्रिदी के लिए अवश्यक हो अरे यह बिभाव का मात्रक बोल्ट ही न होता है तो एक मतलब क्या एक हमने बोल्ट ही तो लिया है न एक बोल्ट तो वही हम कह रहे हैं कि किसी चालक की किसी भी चालक की धारिता किसी चालक की धारिता आवेस के उस मात्रा के बराबर होती है जो उसके बिभाव में इकाई बोल्ट के व्रिदी के लिए आवश्यक होता है बात समझ रहे हैं तो पहले आपका फोकस यह होना चाहिए परिभासा याद हो जाए आपको एक बार और सुनिये क्योंकि मैं चाहता हूँ दिल से कि आप परिभासा इसे वीडियो में याद करें ठीक है ना रट्टा मारेंगे समझ में नहीं याने वाला मैं चाहता हूँ आप इसे वीडियो में याद करें याद होना भी चाहिए आखो मैनत किसलिए हम लोग कर रहे हैं इसलिए है तो यहाँ पर देखे हम कह रहे हैं हम कह आवेश के उस मातरा के बराबर होती है जो उसके विभाव में इकाई बोल्ड के वृधी के लिए आवश्यक होता है यहाँ पर वृधी होगा ठीक है यह थोड़ा सा टाइपिंग में मिश्टिक हो जाता है आप समझ रहे हैं तो यह आपका परिभासा हो गया अगर आपको इस उससे तो किवल परिभासा आपको समझ में आ गया होगा बट वास्तों में क्या विद्धु धारीता है यह आपको समझ में नहीं आया होगा तो मैं आपको वो भी समझा दे रहा हूँ क्यूंकि हम जो भी टॉबिक पढ़ेंगे डीप में डिसकस कर लेंगे दिखें सपूड हम इसे माल लेते हैं यह एक क्या है चालक है ऐसे हमने माल लिया कि यह एक क्या है चालक है यह क्या है एक चालक तार है ऐसे हमने माल लिया यह एक क्या है चालक तार है अब इस चालक पर जो विभो है माल लेते हैं इस चालक पर जो विभो का मान है माल लेते हैं 15 बोल्ट है बात समझेंगे यह एक चालगतार है जिस पर बीभव कितना है 15 bold है क्या है हमने बीभव के बात किया बीभव कितना है 15 bold है अब मैं आप से nou कि सर इस 15 bold इसका बीभव है तो इसको हमें 16 bold करना है यह जो 15 bold लिखाई दे रहा है ना इस 15 bold को हमें इस चाला का 16 बोल्ट करना है ठीक है मतलब 16 बोल्ट 15 से 16 करेंगे मतलब एक की ही तो ब्रीदी कर रहे हैं एक बोल्ट की एक बोल्ट का ही हम क्या कर रहे हैं एक बोल्ट का ही ब्रीदी कर रहे हैं 15 से 16 कर रहे हैं तो देखिए हम यहीं कह रहे हैं कि इस चालक की जो विबव है उसमें हम एक बोल्ट की बिरिदी कर रहे हैं 15 से 16 कर रहे हैं तो 15 से 16 करने के लिए हमें इस चालक पर जितना आवेश की मात्रा की आवसकता होगी जितना हम आवेस इसको देंगे वही आवेस वही उसी आवेस को ही हम धारिता कह रहे हैं समझ रहे हैं पंदरा से सोला बोल्ट करने के लिए हमें इस चालग पर जितना आवेस देना पड़ेगा जितनी मात्रा की आउसकता होगी उसी आवेश को हम विद्धु धारिता कह रहे हैं अब आपको समझ में आ गया होगा कि 15 से 16 कर रहे हैं मतलब एक बोल्ट की वृति कर रहे हैं तो एक बोल्ट ऐसे ही नहीं नबड़ेगा जब आवेश इसको कुछ न कुछ आवेश हम और प्रोवाइड करेंगे इसको देंगे तभी नब एक बोल्ट की वृति होगी तो वही आवेश क्या कहलाएगा बिद्धु धारिता कहलाएगा तो वही हम कह रहे हैं कि किसी चालक की हम क्या कहारते हैं, किसी चालक की धारीता, आवेश के उस मातरा के बराबर होता है, जो उसके बिभों में इकाई बोल्ट के व्रीधी के लिए आवश्यक होता है, तो मैं आप आसा करता हूँ कि आपको असानी तरीके से समझ में आगया होगा, परिभास आपने समझ लिया, दे मैंने मिस्टेक से भूल गया हूँ देखिए क्या ची देखिए बिद्दु धारिता का जो अर्थ होता है यदि हम इसके अर्थ पर बाते तो इसका अर्थ याद रखेंगे आप इसका अर्थ होता है कि आविश को कि धारण करने की छमता ठीक है जी इस बात को आप याद रखेंगे देखिए बिद्दु धारिता केफिसीटर तो केफिसीटर मतलग केफिसीटी कितना इसका अपने अंदर धारण कर पाएगा कितना इस्टोर कर पाएगा तो यहाँ पर हम बिद्दु छेतर की बात करें तो उसलिए हम आविश को लेकर चलेंगे तो आविश को जितना कोई भी चीज है यह चालक है तो इसकी भी एक केपिसीटी है कि मैं इतना आविश ले सकता हूँ उससे जादा देंगे तो मैं उसको फ्लो करा दूँगा बहा दूँगा उससे छोड़ दूँगा जैसे माल लेते हैं एक 5 लीटर का कंटेनर है माल लेते हैं 5 लिटर का एक बर्तन है तो उसमें आपने 5 लिटर पाणी डाला तो 5 लिटर तक तो वो अपने अंदर रखेगा उससे अधिक आपने दिया तो वो उसको निकाल देगा वैसे ही ठीक ये भी कोई भी चालक है तो उसकी भी एक केपिसीटी होती है कि 5 लिटर के मतलब आवेस तक ही हम उसको प्रोवाइड कर सकते हैं उसके बाद अगर हम उसके आवेस देते हैं तो वो आवेस नहीं लेगा ठीक है ना तो वही बात कहा जा रहा है कि आवेस को धारण करने की जो चंता होती है कोई भी चालक है लिए फॉर्मूला समझ लिए अब देखिए इसमें तीन चीजें हैं जो मोस्टली आपसे पूछ लिया जाता है वो मैं आपको यहां पर बता दे रहा हूं सबसे पहला पूछा जाता है मात्रक दूसरा आपसे पूछ लिया जाता है रासी और तीसरा आपसे पूछ लिया जाता है बीमिया सुत्र ठीक है जी मानते हैं की नहीं ये सब अब्जेक्टिव में भी आपसे पूछ लिया जाते हैं तो इसलिए मैं कहूंगा इस सब पर BCS का ध्यान दीजिएगा आप कहते हैं नब mcq कराएं mcq भया यह mcq यह tino mcq है यह यह tino आपके लिए most important है तो इसलिए मैं कहूंगा इस पर बिल्कुल भी miss नहीं करना इसको याद कर लेना है मातरक की बात करें तो दीखें मातरक क्या हो जाएगा आप इसका मातरक कुलाम होता है विभो का मातरक बोल्ट होता है तो इसका मातरक हो जाएगा कुलाम प्रती बोल्ट ठीक है जी कुलाम प्रती बोल्ट हो जाएगा दूसरा एक और मातरक आप इसके याद रखेंगे दूसरा मातरक क्या हो जाएगा जो है फाइराडे डाउन का केली दिया है तो मातरक याद रखेंगे कुलाम प्रती बोल्ट भी होता है और फायराडे भी होता है इससे आपको कंफ्यूज हो जाएंगे इसलिए मैं कहूंगा कि आप दूनों याद रखेंगे ठीक है ना मातरक कैसे निकाला जाता है ये भी हमने सबकुष एक वीडियो में ही आपको बताया गया है क्लास 11 में पढ़ना चाहे टाइम ये तो पढ़ लीजेगा लिखेगा मातरक निकाला दिखें ब्रदर सर वीडियो आपको मिल जाएंगे इतना समझ लिए रासी पर यदि हम बात करें तो रासी ये कौन सी रासी होती है तो अदीश रासी होता है ये कौन सी रासी अदीश रासी होता है अगा बीमिया सुत्र पर बात करें तो इसका बीमिया सुत्र होता है तो मैं आसा करता हूँ ये तीन आपको जो topic है ये आपको clear हो गए होंगे otherwise मैं यही कहूँगा देखिए आपका पूरा ये total हमने topic को explain कर दिया अर्थ, परिभासा, formula उसके बाद ये तीनों चीज़े हमने discuss कर लिया है तो ये आपका पूरा बिद्दु धारीता है ये आपका concept clear होता है otherwise देखिए मैं आपसे दो ही चीज़े मोख्या तक हूँगा सबसे पहली बात यदि आपको वीडियो से सीखने को मिला है यदि समझ आया है, पसंद आया है तब जाकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब कर दीजेगा और आपके जितने भी जितने भी दोस्त है, फ्रेंड्स है, स्कूल गूरूप है, कोचिंग गूरूप है उसमें हमारी इस वीडियो को सेयर कीजेगा उनसे कहिएगा कि आप भी इस चैनल से पढ़ाई करें ठीक है न, इतना आप करेंगे हमारी लिए, बहुत है हमारे लिए दूसरा, दूसरा ये बात है, यदि आप Physics और Chemistry का अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं अपने Class 12 का, Board Exam में 80-90% लाना चाहते हैं तो मैं कहूंगा, जैसे मैं चल रहा हूँ, जैसे मैं आपको पढ़ाई करा रहा हूँ Physics Chemistry में वैसे पढ़ाई कीजिए, पढ़ाई करने के लिए डिस्क्रिप्टर बॉक्स में Physics और Chemistry दोनों का लिंक हमने दे दिया है, उसके साथ-साथ Physics और Chemistry के नुमेरिकल का भी लिंक आपको दे दिया गया है मैं आपको बता दू, देखे, Physics का टोटल, ये तो दूसरा चेप्टर है न, तो Physics के हम All Chapter जो आपके 14-15 चेप्टर है, तो उन 14-15 चेप्टरों का नोट्स आपको दिया जा रहा है, Only 99 रुपे में ये आप Physics का लेना चाहते हैं, तो कहीं 299 है, कहीं 399 है, पर मैं उतना नहीं रखूँगा, मैं पर चेप्टर लगबग 5 रुपे है, 7 रुपे, 6 रुपे रख रहा हूँ, तो अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं, तो आप 99 रुपे में पे करके ले सकते हैं, नीचे WhatsApp नमब तो Chemistry का भी आप नोट्स ले सकते हैं, दूनों अगर एक साथ लेते हैं, तो 149 रुपे में आपको दूनों का मिल जाएगा, ठीक है, तो WhatsApp पे मेसेज करके आप पता कर सकते हैं, मैं आसा करता हूँ, इतनी बात समझ गया हूँगे, आप कहेंगे सब पैसे ले रहा हो, वो ये तो ये सब अच्छी बात नहीं है, ठीक है ना, आपके लिए पूरा मेहनत किया जा रहा है, नोट्स माना नहीं बहुत मेहनत लगता है, तब जाकर बनता है, अब मतलब फ्री में वीडियो बनाया जा रहा है, कितना, नोट्स में हर विद्धार्थियों को नहीं कह रहा के लिए ले, जिनको आगे तियारी करना है, जिनको आगे, मतलब उनको लिए आवश्यक है, जिनको आप competitive exam देना है, उनके लिए मैं कह रहा हूँ, ठीक है कि वो नोट्स से अच्छे से पढ़ाई करे छोटी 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 topic भी पढ़े, हम तो आपको केवल chapter wise important topic पढ़ा र चलिए दोस्तों आज के लिए इतना है, मिलते एक नए topic के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद